तो अगर हम साथ दिन की बात करें तो ये एक दिन में दो बनाता है तो साथ दिन में कितनी बनाएगा कितनी ये बनाएगा चोहदा कुरसियां साथ दिनी चोहदा और रहीम जो है क्योंकि एक दिन में एक ही बना पाता है तो ये साथ दिन में कितनी बनाएगा बताईए ये साथ ही बना पाएगा क्योंकि एक दिन में एक बन रही है अब इसको देखो ध्यान से और एक बात नोट क ज्यादा एक दिन में एक ही बन पा रही है तो यहां पर काम हो रहा है कम क्लियर है ना टाइम लग रहा है कम तो काम हो रहा है ज्यादा टाइम लग रहा है ज्यादा तो काम हो रहा है कम तो क्या समझे आप अजी हम यह समझे कि टाइम और वर्क यह जो होते हैं ना यह आपस मे उल्टे होते हैं ये ध्यान आप ये चीज़ यहां बिठा लीजी क्या अगर किसी चीज़ को करने में क्या लग रहा है टाइम कम लग रहा है तो वो चीज़ क्या होगी वो ज्यादा बनेगी अगर किसी काम को करने में टाइम ज्यादा लग रहा है तो वो काम कैसा होगा वो कम तो यह बात भिल्कुल धियान से बिठा लिए उल्टे होते हैं यह बाद ध्यान रखेगा पास यह पूरे चैप्टर का निचोड़ बता हूं मैं आपको टाम वर उल्टे होते हैं यह दियान रखना पहले दियान लगने की यह अब दूसरी बात एक और है इसमें वो क्या है कुछ सवाल इस टाइप के भी आते हैं कि बान लीजिए दो हैं कोई आदमी ए और बी जो है उसकी एफिशेंसी दुगनी है बी के मुकाबले एफिशेंसी माने उनकी काम करने की शमता मतलब अगर बी एक कुरसी बना पा रहा है तो ए यह दो बना लेता है इसका मतलब यह हुआ एक की जो एफिशेंसी है एक की जो शमता है काम करने की स्पीड है वो तेज है दुगनी है तो हम इसको एक बड़ा दो से दिखा सकते हैं अब यह समझिए अगर इनकी स्पीड जो है वो दुगनी है एफिशेंसी दुगनी है तो कितना लगेगा अगर यह एक बना पा रहा है तो इसको लगेगा दो टाइम और अगर यह दो बना पा रहा है तो इसको लगेगा एक टाइम मतलब टाइम जो है इसको कम लगेगा इसके मुकाबले क्यों क्योंकि यह बनाई भी तो तेज रहा है ना तो यहां से एक चीज़ और क्या कि एफिशियंसी और होदे हैं शम्ता काम करने की क्वाइब बहुत्स सब्सक्राइब तो उसको ते ना सोक्राइब तो उसको आराम-ठी ज्यादा लगेगा तो किО यारे दूसरी बात क्या कोuing कितना जितना काम करेगा यह इसका काम होगा तो यह सका वर्क होगा क्योंब अपता है कि ल्हो attrib होते हैं जब 15 दिन टाइम हो युक्ता हो एक बड़ तरह व्लबड़ वल्बड़ अप support या फिर उसका जो काम है वो दस है ठीक है तो वो कितना टाइम लगा वो लगाएगा एक बटा दस तो यह उल्टा चलेगा बस इस चैप्टर का पूरे चैप्टर का निचोड़ है अब आपने सीख ले आई आए अब आते हम कोशन की तरफ जड़ले से कोशन सॉल्फ करेंगे रह ses और अब दोस्तों की लाइन लगने जा रही है और हर कोशन में ऑदेट होंगे पहला सवाल शुल्फ को essay कौंको दस दिन में पूरा कर सकता है तो दोनों मिलकर इस वार हम कितनेया करें पहला करेंगे मैं लिया है बहुत एस लिया है आहिका आपको पिल्कुलाया या दो तरीके बता रहा हूँ, जो आपको easy लगे, आप उससे कर देना, कोई tension की बात नहीं है, पहला तरीका क्या है, एक इसी काम को 10 दिन में पूरा कर रहा है, इसका मतलब, उसका काम कितना होगा, उसका काम होगा, एक काम कितना काम होगा, एक बटा 10, अभी तो हमने पढ़ा है एक बटा 15, टाइम इन वर्क उल्टा होता है, ठीक है, तो यह आ गया एक का, और यह आ गया भी का, बस अब हमाँ यह बताना है, कि दोनों मिलकर, कितना काम करेंगे, कितने दिन में करेंगे, तो a और plus b, दोनों का काम को आप मिला दीजिए, a का काम जो है, वो एक बटा 10 है और b का काम जो है, वो एक बटा 15 है, lcm लेकर solve कर लो, time and work में है ही क्या, lcm ले लो यहाँ पर 15 और 10 का lcm कितना होता है, बताइए मुझे कितना होता है, 15 और 10 का lcm होता है, 30, lcm हमने ले लिए हैं, फिर कि अगरते हैं, नीचे वाले से divide, उपर वाले से multiply, तो 10 से 30 की divide करेंग तो यह तो आगे इनका काम, दोनों मिलकर एक बटा 6 काम करेंगे, और काम का उल्टा इक बटा च्छे का उल्टा क्या होगा, छे, तो दोनों मिलकर उस काम को 6 दिन में, 6 days में complete कर लेंगे, एक तरीका तो है, आपको यह वाला आसान लगे, यह वाला एपलय करो, दूसर वाल यह बहुत सिंपल है हमसे सवाल में कहा कि एक एक काम को दस दिन में कर रहा है और बी जो है वह उसी काम को 15 दिन में कर लेता है तो दोनों को कितना होगा सबसे पहले हम इस तरह से लिखकर सब्सक्राइब रहा रहें तो दो दोनों 5 दिने में कर रहें तो 5 कुरसिया बना रहें देखा आपने कितना आसान है जो आपको इजिलागे यह वाला इजिलागे यह वाला फोलो करो आथ अंसर MM नेए चाहिए बस के दियान ना… अगला सवाल आ चुका है और इसमें चेंज है हर सवाल में चेंज होगा तो सवाल पढ़िए यहाँ पर मेरे साथ यदि A और B मिलकर किसी काम को 15 दिन में पूरा करें तथा B अकेला इस काम को 20 दिन में पूरा करें तो A अकेला इस काम को कितने दिन में पूरा करेंगा सवाल च पराना है वही ट्रिक लगाएंगे वही तरीका फॉलो करेंगे जैसा रहे साम से कहा है वही वही कर लो तो हमसे पहले बोला के ए और बी दोनों मिलकर एक काम को 15 दिन में पूरा कर रहे हैं और बी जो है न यह अकेला उसी काम को कितने दिन में कर रहा है बीस दिन में कर रहा है कोई टेंशन वाली बात नहीं, इनका LCM ले लो, 20 और 15 का LCM होगा, कितना 60, 60 होगा, 15 को, 60 को डिवाइट करें 15 से, तो 15 चौक 60 यह आ जाएगा, और 20 से करेंगे, तो 20 तियां 60 यह आ जाएगा, मतलब A और B जो हैं, वो एक दिन में बना रहे हैं, चार कुरसियां, चार काम कर रहे हैं, और B अकेला जो हैं, वो एक दिन में कर रहा हैं, कितना 3 काम या, 3 कुरसियां बना रहे हैं, कुरसियां बना रहे हैं, तो A और B दोनों मिलकर एक दिन में 4 कुरसियां बना रहे हैं, और B अकेला जो है वो सिर्फ 3 बना रहा है तो अगर हम इन 4 में से 3 माइनस कर दे तो A कुरसी आएगी ये A कौन बना रहा है अकेला ये बना रहा है A दोनों की mix 4 थी B की 3 आई हैं B की 3 हमने हटा दी जो बची है वो A की आगई तो A एक दिन में पहल जो बनाई है बहुत ही easy हो जाएगा आगे और लेते हैं कुछ और चेंज परतों अब आगे है एक efficiency शमता वाला सवाल हो रहा है हर सवाल पर्लो है पर मेरे साथ राम रहीम से अरे यह राम रहीम से दुगनी गती से काम करता है ठीक है सवाल में हमसे क्या कहा गया है कि राम है और रहीम है यह दोनों है और राम जो है ना वो रहीम से दुगनी गती से काम करता है इसका मतलब यह है कि अगर रहीम बना रहा है एक कुरसी तो रा सवाल में कहा गया है अभी तक यदि दोनों मिलकर किसी काम को बारा दिन में पूरा करें तो राम अकेला उसे कितने समय में करेगा हमसे कहा गया अगर दोनों मिलकर किसी काम को बारा दिन में कर लेते हैं तो राम अकेला उसको कितने दिन में करेगा इसकी शौट ट्रिक बताने में ये काम को पूरा कर रहे हैं यहां यहां करता हूं मैं बारा दिन में ये काम को पूरा कर रहा है हमसे सवाल में कहा गया है तो करना क्या है आपको इनके जो रेशो बनेगा बल्टिप्लाइ करके उसकी प्लस तो आप लिखेंगे ऊपर दो रिक तीन जिसका पूछा है हमसे गया है हमसे पूछा है तो राम अकेला उसे कितने समय में करेगा जिसका पूछा है उसका रेशो आप इसके नीचे लिख दो इसको सौल कर लो आंसर लियाओ तो दो चिंग 12-6-18-18-18 दिन लगेंगे राम को करने में कितना आसान सवाल है स्रीक क्या करना है जितने दिन है वह दोनों की रेश्यो को प्लेस करके उपर लिखो जिसका पूछा है उसकी रेश्यो डिवाइड में लिख दो सौफ करके आंसर लिया हो तो राम को अठारा दिन लगेंगे उस काम को अगर वो अकेला करता है तो और बीस का सही आंसर होगा एक कोशन और लेते हैं कुछ और पूरा कर सकता है ए उस काम को अठारा दिन में कर सकता है और बी अकेले ने इस पर दस दिन काम करके छोड़ दिया यह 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 भगोडा भाग गया दस दिन काम करके पैसे नहीं दिये पता नहीं क्या हुआ शेश काम को ए अकेला कितने और दिनों में पूरा करेगा त यह बताना है, बहुत आसान तरीके से समझाओंगा, जो कहा गया है, वही करना है, कुछ अलग करना ही नहीं है, हमसे कहा गया है, यह जो है, किसी काम को 18 दिन में कर लेता है, अकेला, और बी जो है, उसी काम को 15 दिन में अकेला कर लेता है, है न, यही तो कहा गया है, अब इनक और वो टोटल काम 90 कुरसियां ले आईए 90 कुरसियां टोटल बनानी है तो ए जो है एक दिन में 5 कुरसियां बनाता है और बी जो है एक दिन में 6 कुरसियां बनाता है अब बी ने 10 दिन काम किया ठीक है बी अकेले ने इस पर 10 दिन काम किया तो जब बी एक दिन में 6 कुरसियां बना रहा है, जो 10 दिन में कितनी बनाएगा, आब बदाइए, 10 दिन में वो बनाएगा 60 कुरसियां, टोटल 50 कुरसियां बनानी थी, बी ने 10 दिन तक 60 कुरसियां बनाई, कि एक दिन में वो 6 बनाता है, तो 60 कुरसियां बन चुकी है, 60 कुरसियां कम कर दो, कितनी कुरसियां ब तो एक और छे दिन लगेंगे उसको बनाने में तो इसका option सही होगा option C 6 दिन किसने कहा time in work hard है बहुत easy है यार देख लो ना आप कितनी आराम से question हो तो चले जा रहे हैं एक question और लेते हैं कुछ और change करते हैं अब वीडियो छोड़ के मत भागना क्यूंकि सवाल आ चुका है भ पांच भाग नो दिन में पूरा करता है और सी जो है वह इस काम का दो बटा तीन भाग आट दिट में पूरा करता है तो तीनों मिलकर इस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे भाग घवराने की जरूरत नहीं है मैत का डर खतम कर दूंगा आपका देखिए क्या करना है आप पूरा 10 दिन में ही तो करेगा, जब आधा 5 में कर रहा है, तो पूरा 10 दिन में करेगा, तो इसका मतलब यह है कि ए जो है, वो एक काम को 10 दिन में करता है, यह कहा गया है हमसे, ठीक है, इस तरह से हम B का निकाल लेंगे, देखि B का कहा गया है, 3 बटा 5 भाग 9 दिन में निकाल तो 3 तीया 9, 3 पंजे 15, यहां से आगया B उसकाम को 15 दिन में करता है, बिल्कुल इसी तरीके से C का भी निकाल लेंगे, C का है 2 गटा 3 भाग 8 दिन में करता है, तो 2 गटा 3 करता है, तो 3 गटा 2 कर दो, उल्टा कर दो, तो C का ही पूरा निकल के आजएगा दिन, तो 2 चौक 8, 4 बारतियां बारा तो इसका मतलब है C जो है इस काम को बारा दिन में करता है अब बिल्कुल सवाल नॉर्मल हो चुका है जो कठीनाई थी वो पीछे छोड़ चुकी है इसका LCM ले लेंगे 10 15 और 12 का LCM होता है 60 60 अब बस डिवाइड कर देंगे हम तो डिवाइड करते हैं दस च चुक साथ 4 बार जाएगा और 12 15 जाट होता है तो ये पांच वाइड हो चुका है तो वही कुर्सियों समझें साट बनानी ती ये बनाता है चाइब बनाता है ये करश ये बनाता है ये साड दिवाइड कर देंगे और सारा काम पूरा हो जाएगा तो ओप्ष्न विसका सहिए फिरा चार दिया ने खाया वहां सवाल जैंज़ साथ तो दोस्तों आईए आखरी सवाल की तरफ बढ़ते हैं इस वीडियो का चैप्टर का नहीं चैप्टर चलेगा पार्ट्स आएंगे और आने वाले पार्ट्स में तो मैं आपको जादू दिखाने वाला हूं बिना इसके टाइम और के कोशन सॉल्व करेंगे हां जी मार कर की जरुदत नहीं पड़ेगी जरा सी वी तो आई अब यह सवाल समझते हैं एक इसी काम को 12 दिन में पूरा कर सकता है ठीक एक है वह किसी भी काम को बारा दिन में पूरा कर लेता है एक तुलना में मतलब एक कंपेरिजन में बी जो है वह सिक्स्टी परसेंट अधिकारी कु एक काम को करने में जिस लेकिन वी उस से सिक्स्टी परसेंट जादा कार्य कुशल है तो देखिए क्या करना है आपको एउस काम को 12 दिन में कर रहा है तो एक काम कितना होगा परडे का काम होगा एक बटा बारा यही तो पड़ाए ना अपने टाइम और वरेक होता है तो पर यह कुछले मोर्ड एफिशेंट है इस काम से मतलब ए जो एक बारा काम कर रहा है ना भी इस से 60% ज्यादा काम करता है तो भी कितना काम करता है उसको निकालने के लिए क्या करेंगे 160 सो में जितना वह एक्टिव है क्यों कि हंड्रेट परसेंट तो यह खुद भी कर रहा है लेकिन बी 90% ज्यादा है तो क्या करेंगे 160 करेंगे 100% पूरा एक और परसेंट बी ज्यादा है तो mad 60 और % के लिए हम लगा देंगे नीचे यहां पर 100 के परसेंट बढ़ दिया है हमने 60% यह हो गया इसको जब हम solve करेंगे तो यहां से हमने 0 से 2 उड़ा दी और 4 तिया 12 चार चोक 16 तो उपर बचा हमारा चार और नीचे बचा बचा तीन और 10 तो यह हो गया आपका 30 तीन थे तो यह आई greeting किया का सब्सक्राइ far across by अधूरित लेकिन हमें तो bi की कितना समय लेगए तो क्या करें अरै अरे उल्टा कर दो न यही तो पड़ते आ रहे हैं हम सुभा से क्या पढ़रा हैं तो पढ़ रहें टाइम उर वर्डाइन होता है Is inspiredरक निकला इसका औलड़ा कर दो 13-4 और इसको करेंगे थो चरल स्त्रेज बचेजाएगा दो पैसे पैंधार रहेंगे लिए आगया answer अरे यह तो option में ही नहीं है option में है यार यह रहा ना एक बड़ा दो का मतलब .5 भी तो होता है साड़े साथ तो बी को उस काम को करने में साड़े साथ दिन लगेंगे तो यह वीडियो में यह वीडियो कैसी लगी समझ में आया नहीं चाहिए हॉमवर्क भी तो है आपके लिए हां हॉमवर्क यहां पर आपके लिए आ चुका है हॉमवर्क भूलिया था मैं हॉमवर्क आ गया आपका यहां पर हॉमवर्क के आंसर मुझे कॉमेंट करके बताना बिल्कुल गलत नहीं होने चाहिए वन्ना पिटाई हो जाएगी है